एक लाग बंबाए 50,000 आपके से स्कोटी भी नियर साहब है और पहले भी और अभी तीजाश सानवाज हुसें साहब ने खेल मंत्री शे बात्चित की इनके जाने का अभिजस्ट हम सानवाज हुसें साहब के पास इनको लेकिए गए थे कि और नोतारी को बुलाए यह कि पार्टी के तरब से अभी तीसलार फर्षू एकॉंट में 50 सप्तर हजार क्या पार्टी के तरफ से असी हजार रफया इनको दिया जारा एक लाग हमारे मित्र बंबै से तीन दिन की अंदर क्योंकि नेस्नल चार बार और अभी तक गॉर्मेंट ने कोई कॉपरिशन हां बताओ तुर्की तुर्की युगांडा तुर्की युगांडा और थाइलेंड दुबै नहीं मेरे पास इंटनाशन मैडल है एक ब्रॉंज इसमें रिसेंट्ली अभी मैंने गूल्ड लेकिया आया एक गोल्ड है सिल्वर है मैडल है इंडिया ओलंपिक की तैयारी मेंटी लेकिन कोई सोचने और देखने वारा नहीं है तो बोकारों से हमारे भाई आये थे सेल्स में हैं इसकोटीव हैं इन्होंने कहा कि जब आप कर रहे हैं तो हम लोग भी सारे दोस्त मिलके 50 हमारे बंबाए में दोस्त है मुस्ताग साथ वो करेंगे एक शैनवाज हुसें साथ ने कहा कि पूरी जिस खेल मंत्री से बात करके मैं करूंगा तो वो क्या करेंगे वो तो करना चाहेंगे तो कुछ भी कर सकते हैं सानवा साथ लेकिन हम लोग के तरफ से लगातार ऑलंपिक यह खेले इंडिया के तरफ से दो हजार 24 में इसके लिए इनका कॉपरिशन हम लोग के तरफ से है अब हाल ही में सर ने मतलब स्कूटी मुझे घिफ्ट करवाया है तो वह मेरे लिए लाइफ में मतलब एक चेंज बहुत बहुत बड़ा चेंज लेका है कि आप मतलब पांस किलो मेटर जाने के लिए मु कि मिले हैं तो प्रैक्टिस के लिए आने जाने में काफी सुव विदा के काफी टेम बसता है तो और ज्यादा के लिए पारा हुए जिससे पहले भी मतलब दोजार सदरा अठार में सबने मदद कर इस जब सरको कुछ बता भी नहीं था कि ये वारे में क्या है नहीं है तो सरको मैंने एक बार बुलते कि सार एंट्री लिए पैसे चाहिए राज के द्वारा हम संकर्प लेते हैं कि बच्चों को छे महने के अंदर किसी भी परस्थिती में फॉर्म भड़ा करके एक्जाम दिला करके रिजल्ट कैसे दिया जाए इसके लिए हम कोट जाएंगे कि आप बच्चों के एक्जाम निश्चन को लटका नहीं सकते हैं आप टाइम टेकिंग करें और उसको पूरा कपवरा पब्लिक धॉमेन करिए इसलिए आज ये दो संकल प्पू यादव जनधिकार पार्टी का सरसती पूजा के एफसर पर और इसी लिए हम लगातार विहार के युवाओं के पृतिभाकोस हमेशा उर्जावान पृतिया अर्वाज को मैंने पहले भी और लगातार में मदद कर रहा हूं हमारी पार्टीम मदद करी हमारे परिव से लिए आज पार्टी ने सत्तर हजार रुपिया हमारे हम लोगों ने मिल करके खिया और इसी खरी में हर दी एक नए संकल के साथ हम आगे बढ़ेंगे और जितनी आतनाय सरकार हमारे बच्चों को रेलवे भरतिवाचों को देगी पप्पू यादव उसके लिए खड़ा ह उसके पड़िवार को मिडिल क्लास और मिडिल क्लास के निच्चे के बच्चों को यह सोचना नहीं पड़ेगा कि कौन बेल कराएगा कौन क्या कराएगा हमारा विरोध जारी रहेगा हम उस बच्चों के साथ इसने यूज के प्रस्तुत करता है सिटी सेंटर दा कम्प्लीट मल्टी ब्रांड मेंस्वेर शोरूम सुभास चौक दरभंगा ली एक सक्लूसिव शोरूम सुभास चौक और दैने कॉमी तांजीम न्यूजपेपर दरभंगा